नमस्कार, Ghamasan Health टिप्स में आप सभी का स्वागत है। नट्स सभी को खाने में बहुत पसंद होते हैं और नट्स में भरपूर मात्रा में विटामिन, मिनरल, कैल्शियम और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड पाए जाते हैं। रोजाना नट्स का सेवन करने से सेहत भी अच्छी रहती है, लेकिन डायबिटीज के मरीज इन पांच फायदेमंद नट्स का प्रयोग करें तो वो स्वस्थ रह सकते हैं।
डायबिटीज़ के मरीजों को सोच समझकर ही नट्स का सेवन करना चाहिए, क्योंकि डायबिटीज़ के मरीजों की डाइट बहुत महत्वपूर्ण होती है। डायबिटीज़ के मरीज़ जो भी खाते हैं उसका सीधा असर उनके ब्लड शुगर पर पड़ता है। आइए जानते हैं डायबिटीज़ के मरीजों को कौन से नट्स का सेवन करना चाहिए। बादाम खाने से शरीर में ग्लूकोज का स्तर सामान्य रहता है। बादाम ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करते हैं और व्यक्ति को डायबिटीज़ और दिल संबंधी बीमारियों में फ़ायदा पहुंचाते हैं। रोज़ाना बादाम के सेवन से शरीर में मैग्नीशियम की कमी भी दूर होती है। अखरोट के सेवन से पेट भरा रहता है और ज़्यादा खाने की क्रेविंग नहीं होती है। स्टडी में ये भी बताया गया है कि रोज़ाना अखरोट का सेवन करने से वज़न कम होता है, साथ ही ये डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी फ़ायदेमंद होते हैं। पिस्ते में भरपूर मात्रा में प्रोटीन और गुड फैट होता है। इसको खाने के बाद लंबे समय तक भूख नहीं लगती और पिस्ता खाने से डायबिटीज़ के मरीजों में ब्लड शुगर का स्तर नॉर्मल बना रहता है। रोज़ाना फलों के साथ पिस्ते का सेवन फ़ायदेमंद होता है। मूंगफली में भरपूर मात्रा में प्रोटीन और फाइबर पाया जाता है। टाइप टू डायबिटीज़ के मरीजों के लिए मूंगफली बहुत फ़ायदेमंद होती है। रोज़ाना मूंगफली के सेवन से वज़न कम होने के साथ दिल संबंधी बीमारी होने का खतरा भी कम होता है। डायबिटीज़ के मरीजों को मूंगफली के सेवन से बहुत फ़ायदा पहुंचता है, क्योंकि ये डायबिटीज़ के मरीजों में ब्लड शुगर के लेवल को नॉर्मल रखती है। ब्लड प्रेशर के मरीजों को अपनी डाइट में काजू जरूर शामिल करना चाहिए। काजू ब्लड प्रेशर नॉर्मल रखने के साथ दिल की बीमारियों में भी फायदेमंद होते हैं। डायबिटीज़ के मरीजों को भी काजू के सेवन से फ़ायदा पहुंचता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.